आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question says यहाँ पर कुछ ट्रेंड्स आपको गिवन है of the periodic table, right? आपको आंसर करना है following about the elements with atomic numbers 3 to 9, right? Clear? So आपसे बोला गया कि आपको बता रहे हैं कि इनमें से कौन सा एलिमेंट है जिनका atomic numbers 3 to 9 के बीच में जो भी elements है वो कौन सा एलिमेंट है जो आपका metalloid होगा। फाइनल आपको कुछ ऊपर ट्रेंड्स गिवन है। सो देखो, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर बात करती हूँ, आपको समझना होगा, अगर मैं बात करती हूँ एटॉमिक नंबर की, सो एटॉमिक नंबर मेरे पास 3 से 9 तक है, राइट? सो 3 4 5 हो गया, 6 हो गया, 7 हो गया, 8 हो गया और 9 हो गया, राइट? सो ये मेरे एटॉमिक नंबर वाले elements हैं। और अगर मैं इनके नेम की बात करती हूँ, सो आपको बताना चाहिए कि जो 3 एटॉमिक नंबर वाला होता है ये होता है आपके पास लिथियम, 4 वाला होता है बेरिलियम, फिर होता है boron, carbon, nitrogen, oxygen and your fluorine, right? So देखना, सो आपको ये देखना होगा कि अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ, सो देखो आपको एक चीज़ गिवन होगी कि आपको गिवन है कि देखो डी हम पढ़ते हैं, सो उन्होंने बोला कि Metallic करेक्टर जो होता है वो इंक्रीज करता है डाउन द ग्रुप, बट ये डिक्रीज करता है along the period, right? So ये भी elements जो हैं ये सारे सेकंड पीरियड के हैं, right? So along the period अगर मैं बात करती हूँ तो मतलब हमारा Metallic करेक्टर जो है वो डिक्रीज कर रहा है। सो इट मीन्स और जैसे जैसे हम लिथियम से फ्लोरीन तक जा रहे हैं, सो नॉन Metallic करेक्टर जो हो रहा है वो आपका इंक्रीज करेगा, फाइन। और मेटल्स और नॉन मेटल्स के बीच में हमारे पास एक कैटेगरी होती है जिसे हम कहते हैं metalloids, राइट? सो metalloids वो elements होते हैं जिनकी प्रॉपर्टीज जो होती है वो इंटरमीडिएट होती है between your metals and non metals, fine. और metalloids की अबंडेंस काफी, काफी कम होती है, राइट? सो जैसे कि लिथियम और बेरिलियम आपके हाईली मेटेलिक है, यहीं पर जो मेरा बोरोन होता है ये बेसिकली आपका क्या है, एक metalloid है, फाइन। ये भी आपका क्या है, metalloid है। बाकी carbon, nitrogen, oxygen and fluorine ये अगेन आपके क्या हो जाते हैं, फिर नॉन मेटल्स हो जाते हैं, बिकॉज नॉन Metallic करेक्टर आपका अलॉन्ग द पीरियड इंक्रीज करेगा, क्लियर? सो यहाँ से आपका आंसर होगा कि जिस जो एटॉमिक नंबर 5 वाला हमारे पास एलिमेंट है बोरोन, वो आपका metalloid होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।